Hello my dear students, in this video we are going to understand about very important topic about the placenta. So student, इस वीडियो में हम बात करेंगे different types of placenta से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को, और, अ, साथ में पहले भी मैंने आपको Placenta से रिलेटेड बहुत सी इंफॉर्मेशन दी हैं कि Placenta होता क्या है, Placenta का फंक्शन क्या होता है, तो बेसिक चीज़ें आपको आती हैं। इस वजह से इस वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे different types of placenta के बारे में। तो सबसे पहले अगर मैं ये बताऊं कि Placenta का जो फॉर्मेशन है वो हम लोग बोलते हैं एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक जो मेम्ब्रेन्स प्रेजेंट होती हैं उनसे होता है, और इनके बारे में हम बोलते हैं एमनियन, कोरियोन, एलेंटोइस और साथ में यॉक सैक। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहला जो टाइप है उसे हम बोलते हैं choriovittelline placenta. सो choriovittelline को अगर हम लोग यहाँ पर एक्सपैंड करते हैं तो हमें देखने को मिलता है कोरियो वर्ड का मतलब एज अ कोरियोन होता है, विटेलाइन को एज अ हम बोलते हैं यॉक सैक। तो ऐसा Placenta जिसे हम यॉक सैक Placenta भी बोलते हैं, और ये मेड होता है टू लेयर से। फर्स्ट वन होती है हमारी कोरियोन, सेकंड वन होती है हमारी यॉक सैक। तो ऐसा Placenta जो कि कोरियोन और यॉक सैक से फॉर्म होता है उसे हम बोलते हैं choriovittelline placenta, और इनका एग्जाम्पल होता है मेटाथीरियन। मेटाथीरियंस के ग्रुप में आते हैं कैंगारू। ओके, तो फर्स्ट टाइप हमने अंडरस्टैंड कर लिया। सेकंड टाइप को अंडरस्टैंड करते हैं। सेकंड टाइप है हमारा कोरियो एलेंटोइस। अब देखिए कोरियो वर्ड से यहाँ पे फिर से आपको समझ में आ जाएगा, कोरियोन होता है और एलेंटोइस हमारी दूसरी एक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक लेयर होती है। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें वर्ड्स को तो मैंने आपको पहले ही बताया, कोरियोन प्लस एलेंटोइस को हम लोग बोलते हैं कोरियो एलेंटोइस। ओके, और इनका एग्जाम्पल होता है यूथीरियंस, और यूथीरियंस में ह्यूमंस के अलावा जितने भी ऑर्गेनिज्म आते हैं ना उन्हें हम यूथीरियंस में रखते हैं। सो यहाँ पर हमारा हो जाएगा कोरियोन प्लस एलेंटोइस। तो जैसा कि हम लोग बोलते भी हैं मेटाथीरियन, यूथीरियंस, तो यूथीरियंस में हर एक ऑर्गेनिज्म आएगा, चिंपैंजी, गोरिल्ला जैसे हमारे ऑर्गेनिज्म, लेकिन ह्यूमंस नहीं आएंगे। एंड then last one हमारा यहाँ पर होता है chorionic placenta. ठीक है, chorionic placenta, और इसमें जो Placenta का फॉर्मेशन होता है वो सिर्फ और सिर्फ कोरियोन मेम्ब्रेन से होता है, तो it means chorion only, और इनके एग्जाम्पल होते हैं ह्यूमन। तो है तो you, eutherians में, लेकिन यूथीरियंस में सिर्फ और सिर्फ ह्यूमंस में कोरियॉन्स के थ्रू Placenta का फॉर्मेशन होता है। और सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं वो chorionic placenta के बेस पर ही आता है। आपसे एग्जाम्पल पूछा जाएगा कि ह्यूमंस में जो Placenta पाई जाती है वो किस टाइप की Placenta होती है। ओके, तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर डिफरेंट जो Placenta के टाइप्स है उन्हें समझा। फिर से एक बार रिकॉल कर लीजिए आप लोग, choriovitteline placenta, देन था chorioallantoise placenta and then last में था हमारा chorionic placenta. तो इस तरीके से हम लोगों ने थ्री टाइप्स के Placenta को समझा, साथ में उनके एग्जाम्पल्स को भी समझा। Hopefully this short video is helpful for you. Thank you.